राश्ट्रपती महोदे, सर, मैं ड्राफ्टिंग कमिटी द्वारा निश्चित की हुई सम्विधान की रूप रेखा को प्रस्तुत करता हूँ और निवेधन करता हूँ कि इस पर विचार किया जाए राश्ट्रपती महोदे, सर, मैं ये सदन में उपस्तित उन लोगों में से एक हूँ, जो जानते है कि इस समिधान का मसोदा तयार करने में, डक्टर अंबेट करने कितनी महनत और लगन खर्च की है शायद सदन को पता हो कि उसके द्वारा मनोनित साथ सदस्यों में से एक ने इस्तिफा दे दिया और उसकी जग़ किसी और को नहीं लिया गया एक सदस्य थे अमेरिका में, तो उनकी जग़ भी खाली रही और एक और सदस्यों अपने कुछ कामों में, राज्य के कामों में व्यस्त रहे इसलिए उनकी जग़ भी खाली रही एक या दो सदस्यों दिल्ली के बाहर थे और शायद सेहत की वज़र से शामिल नहो सके पड़ा डॉक्तर अंबेटर पर और मुझे कोई शक्त नहीं कि हम सब उनके अनुविहित हैं मुझे जो भी श्रेय दिया जा रहा है वो मेरे अकेले का नहीं है इसका कुछ हिस्सा जाता है सर बियन राव को जो कि हमारी इस सभा के समवधान एक सलाहकार है जिन्होंने ड्राफ्टिंग कमिटी के विचार करने के लिए समवधान का कच्छा मसादा तयार किया इस श्रेय का कुछ हिस्सा उस ड्राफ्टिंग कमिटी के सदस्यों को भी जाना चाहिए मैं यहाँ पर समवधान की अच्छाईयां गिनाने नहीं जाओंगा क्योंकि मुझे लगता है कि सम्विधान कितना भी अच्छा क्यों न हो वो अंततय बुरा साबित होगा अगर उसे इस्तेमाल मिलाने वाले लोग बुरे होगे और सम्विधान कितना भी बुरा क्यों न हो वो अंततय अच्छा सावित होगा अगर उसे इस्तिमाल में लाने वाले लोग अच्छे होगे इसलिए जनता और उसके राजनीतिक दलों की भूमिका को संदर्ब में लाए मिना सम्विधान पर कोई भी निर्ड़े देना या कोई भी टिपपणी करना मेरे विचार में गर्थो धन्यवाद यहां आसन पर बैठे हुए और प्रतिदिन की कारवाई को देखते हुए मुझे ये प्रतीत हुआ जो साइध किसी और को न हुआ हो कि कितने उसाह और लगन के साथ सम्विधान समीती के सदस्यों ने और खास तोर से उनके चेर्मेंट डॉक्टर अंबेटकर ने अपनी खराब सेहत के बावजूद ये काम पूरा किया